कल रात को भूकंप के झटके महसूस हुए। भगवान का शुक्र है कि सही सलामत सुबह हो गई। देखिए मेरे तीनों प्रभु जाग गए हैं। अभी बहुत ही बुरा समय चल रहा है, बहुत ही दुखद समय चल रहा है। I wish कि भगवान सबकी रक्षा करें और जिनको क्षति हुई है उनकी मदद की जाए। हरे कृष्णा, मेरा नाम है प्रतिभा और मेरे व्लॉग में आपका स्वागत है। आज के व्लॉग में मैं राधा रानी जी का प्रिय भोग बनाने जा रही हूँ। मैं अक्सर satvik bhog की recipe आपके साथ शेयर करती हूँ। arbi ki sabji उनका प्रिय भोग है, खासकर दही वाली arbi ki sabji। तो मैं arbi ki sabji बनाने जा रही हूँ। वैसे ये recipe मैं किसी की फरमाइश पर अपने व्लॉग में दिखा रही हूँ। तो इसमें मैंने ये देखिए अरबी ले ली है और इसको मैंने बॉईल कर लिया है। बॉईल करने के लिए मैंने इसमें आधा ग्लास पानी ही डाला था और दो सीटी में ये बॉईल हो गए हैं। और इसको बॉईल करने के बाद अब मैं इसके जो छिलके हैं वो हटा दूँगी। वैसे तो अरबी सीज़न के हिसाब से बनाई जाए तो ज़्यादा बेटर है, पर आज मन हो गया कि राधा जी का पसंदीदा खाना बनाया जाए। तो ये मैंने अरबी जो है हाफ टुकड़ों में काट ली है, बॉयल है और साथ में थोड़ी सी अजवाइन की इसमें ज़रूरत पड़ती है। और अजवाइन के साथ ये थोड़ा सा हरा मिर्च और धनिया भी मैंने काट कर रख लिया है। इसमें बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट की ज़रूरत नहीं होती है, पर कुछ लोग मसालेदार भी बनाते हैं दही वाली अरबी, तो आप धनिया पाउडर वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं। ये मैंने थोड़ा सा दही लिया है। दही में मैं इतना पानी ऐड कर दूँगी जितना मुझे क्वांटिटी में सब्जी बनानी है। चार लोगों के लिए बना रही हूँ क्योंकि पकते समय थोड़ा पानी जो है वो इवेपोरेट हो जाएगा, तो इसमें मैं पानी एक साथ मिक्स कर रही हूँ। बाद में डालते समय अक्सर दही जल जाता है। अब इसको मैं ऐसे मथ लूँगी तो इससे दही के जो क्लम्प्स हैं वो चले जाएँगे। ये एक ट्रेडिशनल टेक्निक है, अब आजकल घरों में इस तरीके से यूज़ हो रही है। साथ में मैं इसमें थोड़ा सा हल्दी मिक्स करूँगी, बहुत ज़रा सा। इससे ये होता है ना कि दही फटने के चांसेस कम रहते हैं। तो अब हम इसको बनाना शुरू करते हैं। पहले हम एक पतीला ले लेंगे, एक छोटा सा पतीला, क्योंकि मुझे चार लोगों के लिए बनानी है तो मैंने एक छोटा सा भगोना लिया है। इसमें मैंने सरसों का ऑयल ऐड किया है। मैं बेसिकली हर सब्जी सरसों के ऑयल में ही बनाती हूँ। अब मैं गैस ऑन कर लूँगी। थोड़ा सा ऑयल है जल जाएगा, इसलिए मैंने गैस बाद में ऑन करी है। अब इसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा अजवाइन डालूँगी। अजवाइन जब अच्छे से चटक जाएगा तब इसमें मैं हरी मिर्चें ऐड करूँगी। हरे मिर्चें जब तक भुन नहीं जाएँगे तब तक मैं इसको चलाऊँगी। आप चिटरिंग की आवाज़ सुन सकते हैं। हरे मिर्च मेरे अच्छे से भुन गए हैं। अब मैं इसमें जो मैंने अरबी बॉईल की थी उसको ऐड कर दूँगी। हल्दी मैंने ऑलरेडी दही में मिक्स कर रखी है तो मैं हल्दी इसमें नहीं डालूँगी।
तो ये लीजिए मैंने सारी अरबी इसमें डाल दी है। अब इसको अच्छे से चला लेंगे। चलाते समय बस ये ध्यान रखना है कि ये जले ना, क्योंकि दही मिक्स होने के बाद जला जला हिस्सा दिखाई देता है तो आपको जलने नहीं देना है। तो मैं इसको ज़रा सा भी भूनूँगी नहीं, बस ऐसे ही बॉईल कर लूँगी। अब मुझे इसमें दही ऐड करना है, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी। पानी ऐड करने से गर्माहट जो है वो बैलेंस हो जाएगा। तो जब दही डालेंगे तो दही एकदम से डालने पे कई लोगों का फट जाता है। तो पहले पानी ऐड करके बैलेंस कर लेंगे ना तो दही फटेगा नहीं। अब मैं इसमें ये जो दही मैंने तैयार किया था, इसको डाल रही हूँ। तेज गैस कर लेंगे, तेज गैस में इसको डालकर अच्छे से चलाएँगे। तब तक चलाएँगे जब तक कि इसमें उफान ना आ जाए। चलाएँगे इसलिए क्योंकि दही के फटने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, इसमें बेसन नहीं डाला जाता है। अगर आप बेसन वाली कढ़ी बनाओ तो उसमें चलाने का इतना झंझट नहीं होता है, लेकिन केवल दही की कोई भी रेसिपी अगर आप बनाते हो, चाहे घुइयाँ हो, आई I mean mean अरबी, चाहे दही, तो दही के आलू, उसमें फट जाता है। देखिए हल्दी का कलर हमारा उभर आया है, इसलिए मैंने इसमें हल्दी जो है वो मसाले के साथ ऐड नहीं की थी। मसालेदार अगर आप बनाना चाहें तो इसमें आप धनिया पाउडर और गरम मसाला भी ऐड कर सकते हैं, पर हमारे यहाँ सात्विक भोजन जो है बहुत ही सिंपल तरीके से बनाया जाता है, ट्रेडिशनल तरीके से, तो मैं इसमें धनिया पाउडर वगैरह ऐड नहीं करूँगी। तो अब आप देख सकते हैं कि इसमें उफान आ गया है। अब इसको लगातार चलाने की ज़रूरत नहीं है। अब इसको मैं 10 मिनट तक एटलीस्ट इसको पकने दूँगी, बीच-बीच में चलाएँगे ताकि लग ना जाए। तो 10 मिनट तक पकने के बाद अब हमारे जो ये सब्ज़ी अच्छे से रेडी हो गई है। आपने देखा होगा कि मैंने इसमें नमक ऐड नहीं किया था, क्योंकि दही वाली चीज़ हो चाहे दूध वाली चीज़, उसमें तुरंत नमक चीनी ऐड नहीं किया जाता है। तो अब मैं इसको गैस से उतार रही हूँ। ये मैंने धनिया ऊपर से डाल दिया है ताकि ये देखने में अच्छा लगे। अब इसमें बस एक चीज़ बची है डालने के लिए और वो है नमक। तो नमक को मैं अभी दो मिनट बाद डालूँगी। एकदम गैस से उतारा है ना तो तुरंत नहीं डालूँगी, थोड़ा सा दो मिनट बाद डालूँगी। अब ये देखिए मैंने इस तरह से डाल दिया। ये मेरी रेसिपी तैयार हो गई है। ये राधा जी का प्रिय भोग है, इसको भोग लगाऊँगी। इसके साथ रोटी, पराठा, चावल या कोई सूखी सब्जी और भी बना सकते हैं। फिलहाल मैं पराठे बनाकर भोग लगाने जा रही हूँ। अगर आपका दही का आलू या दही की अरबी फट जाती है, दही दही फट जाता है, तो आप कुछ चीज़ें ध्यान रखिए। जैसे मैंने बताया कि दही में थोड़ा सा हल्दी मिक्स करके डालिए और डालते समय गैस को थोड़ा सा उसमें तेज़ रखिए, तो लेकिन घुइयाँ में यानी कि अरबी में पानी पहले से मिक्स कर लीजिए। और सबसे अहम चीज़, अगर आप बहुत ज़्यादा माहिर नहीं हैं इस ऐसी सब्जी बनाने में, तो पैकेट वाले दही की जगह खुले दही का प्रयोग कीजिए। तो अब मैं जा रही हूँ बाकी की चीज़ें तैयार करने। आप अपना ध्यान रखिए और भूकंप से रिलेटेड जो प्रिकॉशंस हैं उनको भी ध्यान रखिए। राधे राधे, हरे कृष्णा।